भीगी आखें व्यासा सहरा ना है बाद ना है बाश पथर बन के रह जाते हैं बारस बारस भी हो जाते हैं ना बारस ना बारस ना बारस ला बारस वाके तुम्हें याद नहीं आ रहा कुछ भी नहीं अपना नाम भी नहीं कहां बार कहां जाएगी वो पता नहीं मुझको बाहर गई है लेकिन यह पैसे किसी और के हैं मैं जानती हूं मैं तो सिफ तुम्हारी मदद करना चाहती हूं आपकी मदद नहीं चाहिए हमें मेरी जान मेरे अपने वतन पर फिदा हो मैं इस काम को इमानदारी के साथ करने का वादा करता हूं मैं वो डॉकुमेंट्स ला कर दूँगा अम्मी चले जागी अम्मी तांत ले अम्मी प्लीज अम्मी अम्मी भाई अम्मी को क्या हुआ है तुम चलो भ्याद तुम बेहना के पास जो रोना भी बंद कर शाबाश अम्मी तांत लो प्लीज जल्दी अम्मी अम्मी प्लीज अम्मी तांत ले जल्दी अम्मी प्लीज जल्दी अम्मी प्लीज उठे अम्मी बच जाए अम्मी अम्मी जाए प्रभय सीर्ड़मे कि मैंनना ह Cr début नहीं अम्मी को अम्मी आपने अम्मी प्लीजक्त प्लीज़ अम्मी, अम्मी, हम क्या देजिएं के बाद चाहें, अम्मी क्यों छोड़ गई हमें, अम्मी, जानान, मेरी बेटी, जानान, जागो बेटी, जानान, जानान, आंके खोलो बेटा, जानान, आंके खोलो बेटा, जानान, आंके खोलो बेटा, जानान, बाबा, जानान, बाबा, तुम ठीक हो ना जानान तुम्हें क्या हुआ बेटा घबराऊ मत तुम्हें कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा जानान आओ बेटा आज़ा आपके बीनम क्या से जिएंगे अम्मी अम्मी उठ जाए अम्मी आँखे कुले अम्मी जागे प्लीज अम्मी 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 म्मी अम्मी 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 बढ़े अम्मी अम्मी काफी हो गया रेस्ट कर लो अब एकदम इतना काम करके खुद को मानना चाहते हो तुम क्या तो इसका असान तरीका भी है चलो छोड़ो अब बहुत हो गया अभी तुम्हारे सर का जखम ठीक नहीं हुआ है कुछ नहीं होगा मुझे बहुत जल्दी ठीक होकर अपने पेरों पर खड़ा हो जाओंगा ट्रेनिंग ही समझो इसे ताकत तो पहले ही बहुत है तुम में और क्या हरकुलिस की तरह बनना चाहते हो नहीं तो पर मैं एक बात चानता हूं अगर तुम ताकतवर नहीं हो तो कुछ ले जाओगे इसलिए ताकतवर बनना है जस्मानी तोर पर भी और जहनी तोर पर भी क्या समझें कैसे बता है जला तुम्हें तुम्हें तो कुछ याद ही नहीं था हाँ बिल्कुल ठीक कहा तुमने मुझे कुछ भी याद नहीं है पर मेरे अंदर एक आगसी जलती रहती है मैं खुद भी नहीं जानता कि यह सब क्या है पर यह होता है हाँ भई तुम्हारी परिशानी मैं समझ सकता हूं जो भी हुआ पता नहीं लेकिन लगता है कुछ सही नहीं हुआ लेकिन खुद पर इतना बोज मत डालो जो होना था वो तो हो गया है वक्त हर मर्स का इलाज है दोस्त मुझे अंदाजा है इस बात का मुझे भी महसूस होता है मुझे भी याग लगती है और वो भी बहुत ज्यादा लेकिन एक फर्क है हम में तुम्हें याद नहीं उस आग का सबब क्या है लेकिन मैं सब जानता हूँ और बहुत मुझे से बरदाश्ट करता हूँ जितनी दफ़ा याद करता हूँ आग उतनी ही बढ़ती है लेकिन अपने दिमाग को ठीक रखने के लिए सिर्फ बरदाश्ट करता हूँ बहुत कुछ तुम भी ऐसा ही करो या दोस्त अपने अंदर की आग को ठंडा रखो अगर इसे अपने अंदर जला के रखोगे तो अपना मिशन कैसे पुरा करोगे और तुम खुद देखोगे तुम्हारे अंदर की आग दुश्मिनों के सीनों को जला के रख देगी समझे गया अब तुम अपने दिलो दुमार को ठंडा रखो पागल मत बनो आया कुछ समझ में के क्या कहा मैंने हाँ समझ गया मैं बिल्कुल ऐसा ही करूँगा वक्त का इंतजार करूँगा गुड बाई अच्छा मैं चलता हूँ चलो कुछ रेस्ट कर लो बाद में हम मिल कर काम करेंगे अगर चाहो तो रेस भी लगा लेंगे ओके बाई मैंने अपने हाथों से तुम्हारे लिए बनाया है जोहरा तुम मुझसे प्यार तो करती हो ना अब क्या कहूँ मैं सोलजर जाओ जाओ जरा ये कमान्डोस के विल्लिंग कहाँ पर है क्या हुआ बोल नहीं सकते क्या कुछ बहरे हो कुछ सुनाई नहीं देता क्या मैं पूछ रहा हूँ कमान्डोस के विल्लिंग कहाँ पर है थोड़ा सागे मेरा मतल नहीं सकुनाफ पर कर दोड़ाई पर है झाल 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 ये मेरिया मिया लुके प्याहत लुको सब कमरों में देखना है लाजमी इदर ही होगी अहाँ उस औरत की बातों में नहीं आना चाहिए था कहीं नहीं गे मैं जानता था होटल में छुपे हैं सब चलो डूंड़ें गो जाजमी लुके नहीं लुके पाल और घर प्राट झाल का जिए और डिए है भाई खॉड़ेर ते देने में के लोगे फिर देने पाथ में प्राट जब चाल को अ खोड़ेंगा ुडरो अ. नहीं भाई यह मेरी अमी नहीं है याज भाई अम्मी को ढूंडे प्लीज ढूंडोंगा भ्याज अम्मी जान को ढूंड लेंगे हम तुम निच्चे के फ्लोर पर देखो मैं उपर देखता हूं सब कमरों में एक एक करकर देखना लाजमी है पॉयलेट्स में भी जाकर देखो जिस मर्दी सुराख में गुज़्या है वो उनको इस दवाल लाजमी डूनना होगा समझ गये और मार देना उन सबको समझे क्या ठी ठीक है जाओ तुम याज भाई हमें हमी मिल जाएंगी ना याज वो आगे भागो भाई हम यहां क्यों चुपे हूंए है बआठाए वा कोसे थेलेट्सकरण सर्क्राड भाई हम यहां क्यों चुपग हूए है यहांenser बोडल हयाँ प्प्पाई हम यहां क्यों चुपए हूएं हैं ब्यास वह बोरे आद्मी थी ना जो हमारे पिछे थी वो लोग यहां है भाई हमने अम्मी को ठूढ़ लेंगे, ओके मैंने यहां नहीं बैठना चलो आप हम मम्मी को ठूढ़ने चले अच्छा ब्यास चुप फर नहीं पकड़े जाएंगे वाई अगर आप नहीं आना तो ब्याद बुको, बुको ब्याद बाई मेने अमी को ढूनना है श्ष। अमी को ढून लेंगे, ओके, लिकिन वो जो बंदे पिछे पड़े हैं अगर उन्होंने पकड़ लिया तो में सीधा मार देंगे, ब्याद अम्मे को कभी नहीं देख सेकेंगे, समझी ठीक है ना चुप हो जाओ, शिखो मत मेहमिश भाई क्या है क्या हुआ मुझे वहाँ पर कुछ नहीं मिला आपको मिला क्या तुम्हें जिन्दगी में कभी कुछ मिला भी है लेकिन मुझे ऐसे लगा जिन दो बच्चों की तलाश है वो अंदर है आदम क्या हुआ तुम तो वही बहरे लड़के होना जो हमें वहाँ मिला था और तुम्हारा क्या काम यहाँ कमांडर ये लड़का बीमार है इसका आपरेशन हुआ है ये बीमार है इसलिए तो वहाँ खड़ा फागलों की तरह है इधर उदर देख रहा था अब जल्दी ठीक हो जाओगी शुकर करो के बीमार हो अल्ला तुम्हारे माबाप का बाला करे ठीक है पुछ लो क्या कर रहे हो तुम यहाँ तुम तो वहाँ सिमेंट की बोरियां उठा रहे थे अब क्या हुआ हाँ कौन सी बोरिया मैं कुछ समझा नहीं अच्छा चलो तुम्हें इतना समझाया है के रेस्ट करो बीमार हो चलो यह कहां चला गए यह गधा कहां गए यह लोग अभी मैंने अपने आँखों से देखा है को इधर इंटर होए थे दमाग फटने लगा है मेरा भाई यह खिड़की है खिड़की है यह प्रक्राणा कहां यहां क्या रहे हो तुम लोग करना क्या है सेस्टर पेश्टेंसे मिलने आया है चलोचले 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 यह दिखाई नहीं देता कि नर्स का कम रहे मरीजों का नहीं तुम यहां क्या कर रहे हो अभी मैंने अपने आखों सो देखा है क्यों गई वहां क्यों जिद की तुमने बिटा नहीं जानता हूँ तुम अपनी मा को बहुत चाहती हो तुम्हारी बेहतरी के लिए कुछ नहीं बताया तुम्हें मैं तो सिर्फ तुम्हारा भला चाहता था मेरी बेटी मानता हूँ मानता हूँ मैं के तुम्हें वक्त नहीं दे पाया तुम्हारा गुनागार हूँ लेकिन मैंने ये क्यों किया तुम्हें एक अच्छा मुस्तक्पिल देने के लिए मेरी जान सिर्फ तुम्हें खुशी देने के लिए मेरी जान आखे खोलो मैं तुम्हारे बगार नहीं रह सकता बेटी आखे खोलो ना मेरी जान इसे इस बेड़ पर लिटा देएं सर जराइदर आएगा पेशन को बेड़ पर लिटाने के लिए मदद कर देंगे सारा क्या आप जानते हैं इनको नहीं मैं जानता तो नहीं मगर मैं इने है ऐसा है तो रहने दें आप प्लीज बैठ जाएं नहीं कोई बात नहीं सिस्टर आप इन्हें ऑक्सीजन दें जल्दी इनकी कंडिशन कैसी है कुछ नहीं कहा जा सकता कंडिशन क्रिटिकल है कोशिश कर रहे हैं क्टो है किया जल्दीलिश कोबेशन को किया कुछ भूण झा Phill कर दो कर दो हल्दून तुम्हें मालूम है मैंने अपनी बेटी को देखी लिया आखिरकार देखो वो है हमारी बेटी कितनी बड़ी हो गई है ना कितनी प्यारी हो गई है इसकी इतनी आलादी थी के तुम्हें अंताजा भी नहीं कभी होगा भी नहीं हल्दून कभी हुआ भी नहीं मेरे एससाद का तुम्हें कभी बदद चला ही नहीं तुम्ही बताओ के उन्हालाद में क्या करता है और क्यों ये तुम मुझसे बूच रहे है हल्दून सब जानते हो ये भी मेरी बच्ची को तुमने चीना मुझसे इसकी खुश्बू तक को मिस्किया है मैंने और अब पूच रहे हो क्यों? बच्च परियो की तरह सुझ रही है मेरी बेटी, मेरी जान, मेरी हसरत आखरी बार जब देखा था, तब बच्ची थी अम्मी भी नहीं कह सकती थी अब देखो कितनी बड़ी हो गई है कितनी प्यारी हो गई है न हलदोन, हमारी बेटी का हाथ पकड़ो चलो, भड़ाओ हाथ, चलो आओ मैं इसको तुम्हारे हवाले करती हूं हन्दून वादा करो मुझसे इसकी जिंदकी को तबाह नहीं करोगे जैसे तुमने मेरी की वादा करो खुश रक्षोगे से मेरी गुड़िया का बहुत ख्याल रखोगे तब ही माफ करूंगी में तुम्हें अगर इसको कोई दुख पहुंचा, तो मैं तुम्हें माफ नहीं करूँगी। सिस्टर आक्सीजन का इंतजाम करें जल्दी से प्लीज। आप बाहिर चले जाएं, हम आपके पेशन्ट का फ्याल रखेंगे, प्लीज आप जाएं या अल्ला, मेरी खलतियों को बाफ फर्मादे, आप फर्मादे मेरे रख जित छोड़ दो ब्याज, कमरों में देख तो लिया है, अम्मी अगर जिन्दा होती तो जरूर में जाती हमें आप जूट बोल रहे हैं भाई देखा है ब्याज नहीं देखा, नीचे सब कमरों में नहीं देखा आपने बेसमेंट में डेड़ पोटी जी रखते हैं पस, समझ आया तुम्हें कुछ मैं जानता हूँ नहीं देखा मैं अमी जान को, मैं डरता हूँ अम्मी की डेड़ पोटी वहां पर ना हो अम्मी वहाँ पर है जानता हूँ मैं अगर इधर होती तो किसी ना किसी कमरे में जरूर में जाती ब्यास आप जूट बोल रहे हैं भाई अम्मी नहीं मार सकती जूट नहीं बोल रहा ब्यास अम्मी वाके फोट हो गई है अब्बो की तरफ वो भी छोड़ गई हैं हमें जब उन्हें लेने आये तो उनका साथ तोट चुगा था तब ही फोट हो चुकी थी वो जिन्दा नहीं थी वो नहीं भाई हमारी अम्मी को कुछ नहीं हो सकता अम्मी अम्मी याहला क्या मेरी अम्मी से आपको मुझसे जादा प्यार था काश के मैं मर जाती पर अम्मी को कुछ नहीं होता मेरी चोटी बेहना है इसके पीने के लिए दूद भी नहीं है हमारे पास हमारे पास रहने के लिए घर भी नहीं है या अल्ला हमारी मदद कर अल्ला मिया हमारी मुश्किले असान कर आमी ये क्या तुम रो रहे हो कमांडर आपको यहां देखकर मुझे ऐसा लग रहा है जैसे आपकी तरक्की हो गई है या फिर आपको बहुत ही इंपोर्टन टास्क मिला है शायद कोई सीक्रेट टास्क वैसे इसका कोई और मतलब भी हो सकता है पर मैं नहीं जानता कि वो क्या है मेरा असल टार्गेट है तरक्की जो के अब हो भी गई है आपकी बात बिल्कुल ठीक है जब तक मुझे बैज नहीं लग जाते तब तक तो मैं इसी ओदे पर ही रहूँगा ना हमारे बीच सीक्रेट टास्क तो है ही नहीं मुझे तुम्हारी इस तरक्की से बहुत खुशी हुई है तेंक यू सो मच ये तो आपकी नवाजिश है कभी मुल्क से बाहर भी ड्यूटी की है जी हाँ यूएस बेस पावर के दोरानेक ड्यूटी मिली थी जिसे मैंने पूरी जिबेदारी के साथ दिभाने की कोशिश की हाँ किस मुल्क में लबनान काफी खराब हालत थी वहाँ तब उनकी अंदरूनी जंग चल रही थी वहाँ लबनान अच्छे जगा है वहाँ नेलसन डिक नेलसन मेरा क्लोस फ्रेंड था उससे तो जानते ही होगे फैमिली टर्म्स थे मेरे उसके साथ पहली दवादों में रोता देख रहा हूँ कहीं कुछ याद तो नहीं आ गया नहीं तो आँखों में जलन हो रही थी इसलिए और कुछ भी नहीं वाँ अभी भी तो मुझे बेव कुछ समझते हो मेरी जानत को इतना लाइट मतलो मैं बिलकुल सच कह रहा हूँ कभी तो याद आ जाएगा सब और तब शायद खुशी के असु आएंगे आँखों में क्या तुम्हें याद नहीं आ रहा कमांडर डिक नेलसन लगता है तुम्हें याद नहीं आ रहा काफी दरासकत था वो सुनहरे बाल थे बहुत ही खुबसूरत था अगर तुम लबनान में रहे हो तो उसे यकीनन जानते होगे सर, जहां तक मैंने देखा आप काफी अच्छा मजाक कर लेते हैं मैं मजाक कर रहा हूँ मतलब नहीं समझा मैं तुम्हारा नहीं मैंने ये कहा कि आप मजाक अच्छा कर लेते हैं क्योंकि लबनान में नेलसन नामी कोई भी ओफिसर नहीं था क्या? ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? मैं आपसे जो कह रहा हूं सच कह रहा हूं सर और यही हकीकत भी है क्योंके लबनान में मैं जितने लोगों के साथ भी रहा उनके नाम गिनवा सकता हूं मैं अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं बाद में तसलिख कर लेज़ेगा क्योंके डिक नेलसन नाम का कोई ओफिसर नहीं था वहां मेरी यादास्त कमजोर नहीं हाँ मगर आपकी यादास्त जरूर कमजोर हो गई है ओ अच्छा वैसे सही कहा तुमने शायद मैं गलत बोल गया डिक नेलसन लबनान में नहीं बलके कहीं और थे हाँ यादाया मुझे मुझे गलत फहिमी हुई वो लबनान में नहीं यकीनन कहीं और होंगे मैं भूल गया था बेस्ट आफ लक कमांडर एक बार फिर मुबारक हो वेलकम आप से मिलकर बहुत अच्छा लगा नज़र रखो इस पर मुझे कोई गर्बर लग रही है सुना तुमने क्योंके मुझे इसकी तरक्की पर यकीन नहीं है इसकी जगा पर कोई और होता तो मैं मान भी लेता मगर ये ज़्यादा शातिर है इसका यकीन नहीं किया जा सकता बी केरफुली कोई लापर वाही नहीं क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या है उनकी माँ तो मल गई पर बच्चे अभी तक जिन्दा है वो दिखो ब्याद भी परिशान हो रही है चुपो जोनो गुडिया भाई उसे भूख लगी है इसलिए रो रही है ब्याद रोना बंद करो प्लीज बहना के लिए कुछ करना तो है न अब हमें रोने से कुछ नहीं होने वाला अब हमें इसको पालना होगा हम ध्यान रखेंगे अपनी बहन का बड़ी बहन बनना है न आपको मालूम है न बहुत मुश्किल है मगर करना तो होगा अब हमें मिलकर चलना होगा ब्यास अच्छा भाई अब मैं नहीं रूँगी लेकिन इसे भूख लगी है हमें इसके लिए दूर लाना होगा भाई वादा करती हूँ अब मैं नहीं रूँगी नहीं नहीं ये भी नहीं भाई ये ही नहीं नहीं वो नहीं इसका मतलब है कि हमारा पेशन इस होस्पिटल में नहीं है अब दूस्ते होस्पिटल बगारा में देखते हैं पुलिस स्टेशन भी देख लेंगे थेंक्यू सो मच चलो चले थेंक्यू ब्रादर थेंक्यू इंशाला आपको अपना मृरीज मिल जाएगा इंशाला इंशाला भाई यही वो औरत थी उसकेदे की माँ थी पागल तो नहीं हो तो मैंने भी देखे हैं मैं बेगूफ नहीं हूँ आँके है मेरी यह वो ही औरत थी उन बच्चों की माँ थी वो जिसकी हमें तलाश सी कहती तो क्या होता क्या उसकी लाश लेकर जानी थी जिनाज़ा पढ़ा का दफ्राना था क्या तुम्हारा दमाग तो खराब नहीं तुम्हारे पास दमाग है तो इसका इस्तमाल भी अच्छी तरह से किया करो वरना अपने दमाग को खाली रहने दो न्यूटो का दमाग न्यूटो का पथर तुम नहीं समझ सकते इन बातों को छोड़ो एक से तो चुड़का रहा है मिल ही गया और केप्टन खलीच को कहने के लिए अच्छी खबर है अब उसने बात को काफी घुमाया फिराया लेकिन मैंने सब उसे बड़े कॉन्फिडेंस के साथ बताया बात में कहने लगा कि लिबनान था या लिजबान था मुझे याद नहीं इन्हें क्या पता के इनका वास्ता किस से पड़ा है उन सीक्रेट डॉकुमेंट्स के हवाले से आपको कोई इशारा मिला या नहीं हलो कौन है मैमिश लाओ मिशे दो हाँ बोलू मैमिश क्या हुआ क्या बनाऊ उन बच्चों का याना थै तुम पर तुम बहुत ही चाहिल हो तुम उन छोटे से बच्चों को नहीं पकड़ पाए उन्हें जल्दी ढूड़ना है पकड़ कर माट डालोने मुझे वहाँ आने पर मजबूर मत करो अगर मैं वहाँ आ गया तो सब को माट डालूगा मुझे किसी की समका कोई बहाना नहीं चाहिए जोहल कहीं का क्या हुआ कमांडर हो ना क्या है उनकी माँ तो मर गई पर बच्चे अभी तक जिन्दा है मगर कमांडर अल्दून भी दो वही है अल्दून सही का वो भी हमें कुछ बताए बिना वहाँ से खायब हो गया अल्ला का लाक लाक शुक्र है बेटा मैं तो बहुत डर गया था अगर तुम्हे कुछ हो जाता तो मैं क्या करता वादा करो कि अब ऐसा कभी नहीं करोगी सच कहूं तो मैं भी डर गई हाल्दून सहाब आपकी बेटी की तवियद अब ठीक है आप चाहें तो घर ले जा सकते हैं आपका बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब थैंक यू अब तुम घर चलोगी ना भाई ये ले इसे आप खा ले ना नहीं प्याद मुझे भूक नहीं तुम खालो खालो न तुम भी ये मैंने नहीं खाना मुझे चिप्स खाने है चलो फिर अच्छा तुम बेहना को खिलाओ मैं तुम्हारे लिए चिप्स लेकिया आता हूँ भाई अब वापेस आजाएंगे ना आउंगा लाजमन आउंगा भी तुम बेहना को अच्छी तरह खिला देना तुम बड़ी बेहन हो फूलना नहीं समझी ठीक है नहीं भूलती मैं इसका बहुत ख्याल रखूंगी ना रो बेहना चुप कर जा रो अच्ट तुम प्रुब प्रुब लुब रो प्रुब अच्ट झाल झाल कर दो कर दो मुटक साओ कर दो कर दो कर दो कौन सी गोली किस बंदोच से निकलती है मैं जानता हूँ चलो उतरो जल्दी करो मिने नहीं उतर नूँ ठीक है मारो मुझे मैंने अपने हाथों से उसकी चाल ले ली शेक क्या कर दिया मैंने अपने मुलक और कौम के लिए मैं हर कुरवानी देने को तयार हूँ